अस्सलामू अलैकुम प्यारे दोस्तों, दोस्तों काबा शरीफ दुनिया की एक ऐसी जगह है जिसके उपर से आज तक कोई भी परिंदा नहीं गुजरा है और दुनिया भर के किसी भी एरलाइन्स का कोई भी जहाज भी आज तक काबा शरीफ के उपर से नहीं गुजर पाया ह कुद्रती तोर पर अल्ला ताला ने काबा शरीफ की direction ही ऐसी रखी है कि कभी भी चांद और सूरज भी काबा शरीफ के उपर से नहीं गुजर पाए है आखिर एए ऐसी क्या वज़ा है कि जिसकी वज़ा से काबा शरीफ के उपर से कोई भी जहाज या परंदा नहीं गुजर पाता है और अगर कभी कोई गुजरने की कोशिश भी करता है तो उसको को या तो कुदरती तोर पर वहां से धकेल दिया जाता है या फिर वो जलकर तबाहो बरबाद हो जाता है अल्ला ताला ने काबा शरीफ में ऐसी क्या खास बात रखी है कि जिसकी वज़ा से काबा के उपर से कोई भी जहाज या परिंदा नहीं गुजर सकता है आज की इस वीडियो में हम आपको इसी के बारे में जानकारी देने वाले हैं और साथ ही हम आपको ये भी बताने वाले हैं कि एक बार जब किसी हवाई जहाज ने काबा शरीफ के उपर से गुजरने की कोशिश की तो उस जहाज के साथ में क्या हुआ इसके बारे में जानकर आप भी हैरान रह जाओगे इसलिए आज का ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत खास है आप इसको आखिर तक जरूर देखें और सबसे पहले अगर आपको भी काबा शरीफ से महबत है तो आप इस वीडियो को दिल से एक लाइक जरूर करें और महरबानी करके इसे शेयर भी कर दें ताकि और भी लोगों के पास ये वीडियो पहुँच सके तो चलिए दोस्तों शुरूर करते हैं दोस्तों, इसलाम में मक्का और मदीना को जन्नत का दर्वाजा माना गया है इसलिए हर मुसल्मान अपनी जिंदगी में एक बार मक्का और मदीना जाने की ख्वाहिश जरूर रखता है और काबा शरीफ का तवाफ करना चाहता है क्योंकि ये वही जगह है जहां पर हज मुकंबल किया जाता है मगर हैरानी की बात ये है कि पिछले कुछ दिनों से सोशल मीडिया पर एक पोस्ट बड़ी तेजी के साथ में वाइरल हो रही है जिसमें ये बताया जा रहा है कि काबा शरीफ के उपर से दुनिया का कोई भी जहाज या कोई भी परिंदा नहीं गुजर सकता है और अगर कभी कोई परिंदा या जहाज काबा शरीफ के उपर से गुजरने की कोशिश भी करता है तो उसको या तो कुदरती तोर पर वहां से धकेल दिया जाता है या फिर वो जल कर तबाहो बरबाद हो जाता है मगर दोस्तो इस पोस्ट को लेकर कुछ लोगों का कहना है कि ये सरासर गलत और जूट है काबा के उपर से जहाज भी गुजरता है और परिंदे भी काबे के उपर से उड़कर गुजरते हैं तो इससे कुछ लोग इस पोस्ट को गलत बता रहे हैं मगर हम आपको बता देते हैं कि ये पोस्ट जूट और गलत नहीं है बलकि ये पोस्ट बिलकुल सच है आज तक कोई भी जहाज काबा शरीफ के उपर से गुजर नहीं पाया है इसके बारे में बात करते हुए अब्दुल रशीद ने जो कि पिछले 25 सालों से सूधी अरब के मक्का शहर में काम कर रहा है उसने बताया है कि मैं पिछले 25 सालों से खाना काबा में रहकर साफ सफाई के काम को अंजाम दे रहा हूँ मैंने आज तक किसी भी जहाज को काबा के उपर से गुजरते हुए नहीं देखा है और ना ही मैंने आज तक किसी परिंदे को काबा के उपर से गुजरते हुए देखा है अब्दुल रशीद आगे कहता है एक बार शाम के वक्त गलती से एक जहाज काबा शरीफ की तरफ आ गया मगर हमने देखा कि जैसे ही वो जहाज काबा शरीफ के करीब पहुँचा काबा शरीफ में अपनी ऐसी क्या कुदरत डाली है जिसकी वज़ा से कोई भी परिंदा काबा शरीफ के उपर से गुजर नहीं पाया है और नहीं कोई परिंदा काबा के उपर उड़ पाता है अल्ला ने अपने घर काबा में ऐसी क्या कुदरत रखी है कि जिसकी वज़ा से काबा के उपर से गुजरने वाला जहाज हो या परंदा जिसको या तो कुदरती तोर पर वहां से धकेल दिया जाता है या फिर वो जल कर खाक हो जाता है या फिर वो काबा शरीफ की लाइन से अपने आप ही दूर हो जाता है दोस्तों क्या आपको ये मालूम है कि काबा शरीफ की तादाद दो है एक तो काबा शरीफ मक्का में है और दूसरा काबा काबा शरीफ के ठीक ऊपर सीधा जन्नत में मौजूद है जिसको रिवायतों में बेतुल मामूर कहा गया है जहां पर हर वक्त सत्तर हजार फरिश्टे दिन रात तवाफ करते रहते हैं अब दोस्तों आपको तीन ऐसी बड़ी वजह बताते हैं जिसकी वजह से मक्का शरीफ के उपर से कोई भी जहाज या परंदा गुजर नहीं पाता है यानि कि काबा के उपर से परंदे या जहाज के ना गुजर पाने की तीन असल वजह गया है यानि कि काबा दुनिया के बीचों बीच में मौजूद है और आज इस बात को साइंस भी मानती है साइंस ने भी इस बात को कुबूल किया है कि मक्का में बना काबा दुनिया के सेंटर में मौजूद है इसी वजह से काबा शरीफ दुनिया के सेंटर में होने की वज हवाई जहाज अपने आप ही काबा शरीफ की लाइन से दूर हो जाता है। इसका मतलब ये हुआ कि काबा शरीफ के उपर कोई भी चीज चाहे वो परंदा हो हवाई जहाज हो या फिर कोई और चीज हो अल्ला की कुद्रत से अपने आप ही काबा शरीफ के उपर से हट जाती है और उस चीज को कुदरती तोर पर वहां से धकेल दिया जाता है यानि कि उस चीज को अल्ला की कुदरत से हटा दिया जाता है यही वज़ा है कि काबा के उपर से कोई भी प्रंदा या हवाई जहास नहीं गुजर पाता है अगर कभी कोई प्रंदा या हवाई चहाज काबा के उपर से गुजरने की कोशिश करता है तो या तो उसको वहाँ से धकेल दिया जाता है या फिर वो जल कर खाक हो जाता है इस बात को आप ऐसे समझ लीजिए कि अगर हमारे पास में चुम्बक है उस चुम्बक के पास अगर किसी लोहे की चीज़ को लेकर जाते है तो वो चुम्बक अपने आप ही इस लोहे की चीज़ को अपनी तरफ खीच लेता है और वो उससे चिपक जाता है उसी तरह से अगर कोई भी चीज काबा के उपर आती है इसी वजह से किसी भी किस्म का हवाई जहाज आज तक काबा के उपर से गुजर नहीं पाया है दोस्तो इसकी दूसरी बड़ी वजह ये है कि आप सभी को मालूम है कि मक्का और मदीना में गेर मुसल्मानों का जाना मना है यानि कि गैर मुसल्मान मक्का और मदीना में नहीं जाबाते हैं इसलिए कोई भी मुसल्मान अगर हज करने या उम्रा करने के लिए जाते हैं तो उनका जहाज सबसे पहले रियाद शहर में उतारा जाता है यानि कि उन सब को सबसे पहले रियाद में ले जाया जाता है फिर उन सब को बसों या ट्रेनों में भर कर मक्का और मदीना ले जाया जाता है क्योंकि अल्ला पाक ने कुरान पाक में गैर मुसल्मानों के लिए पाक सरजमीन मक्का में दाखिल होने पर पाबंदी लगा रखी है और इसके अलावा भी ऐसी बहुत सी आयते मौजूद हैं जो ये साबित करती हैं कि गैर मुसल्मान मक्का और मदीना में दाखिल नहीं हो सकते हैं इसलिए किसी भी हुआई जहाज को मक्का की सरजमीन में दाखिल होने से रोका जाता है क्योँकि हो सकता है किसी हुआई जहाई में कोई गैर मुसल्मान भी मौजुद हो और वो गलती से मक्का में दाखिल हो जाए इसलिए सोधी हुकूमत ने सकती से दुनिया भर की एरलाइन्स पर इसके लिए रोक लगा रखी है यानि कि तमाम एरलाइन्स के लिए नौफलाई जौन करार दिया गया है इसके अलावा इसकी एक वज़ा ये भी है कि जिन इलाकों में ओयल या रिफाइंडरिस मौझूद होती है वहाँ पर भी किसी भी फ्लाइट या हवाई जहाज को गुजारने की इजासत नहीं मिल पाती है क्योंकि ऐसी जगह पर अगर कभी कोई हवाई जहाज गिर जाए तो फिर आप सोचिए कि वहाँ पर कितना बड़ा और कितना खौफनाक हादसा हो सकता है और कितना ज्यादा जान और माल का नकसान हो सकता है और मक्का शरीफ तो दुनिया की सबसे अहम तरीन जगह है यहीं वज़ा है कि किसी भी हवाई जहाज को काबा शरीफ के उपर या करीब भी आने नहीं दिया जाता है क्योंकि खुदाना खास्ता अगर कभी कोई भी मुसलिम या काफिर या फिर कोई दहशतगर्दी के इरादे से किसी हवाई जहाज को हाई जेक करके मस्जिद अलहराम के पास ले जाकर उसको मार दे तो फिर कितना बड़ा नुकसान हो सकता है इसलिए सौधी हुकूमत ने पूरी दुनिया के लिए ये वार्निंग जारी की हुई है कि अगर किसी ने भी काबा के उपर से हवाई जहाज गुजारने की कोशिश की तो उसको मिसाइल मार कर फौरन ही तबाह और ब्रबाद कर दिया जाएगा तो दोस्तो इस से मालूम होता है कि सौधी हुकूमत की वजह से भी किसी भी हुआई जहाज को काबा शरीफ के उपर से गुजारने की जाज़त नहीं दी गई है अगर हकीकी तोर पर देखा जाए तो काबा शरीफ सबसे पाक और मुकद्दस जगह है और यहां पर आकर दुनिया का हर मुसल्मान अल्ला की अबादत में मश्गूल हो जाता है ऐसे में अगर हवाई जहाज वहां से गुजरने लग जाए तो मुसल्मानों की अबादत में खलल पैदा होने लग जाएगा इसोजा से भी काबा के उपर से हवाई जहाज को गुजारने की इजासत नहीं दी गई याद रखें अभी तक कोई भी हवाई जहाज काबा शरीफ के उपर से नहीं गुजरा है और इंशालला नहीं कभी गुजरेगा अल्ला से दुआ है कि अल्ला पाक हम सब को भी एक बार अपने घर काबा शरीफ की जियारत नसीब फरमाएं आमीन सुम्मा आमीन उमीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी वीडियो पसंद आई हो तो दिल से लाइक करें अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो अभी सबस्क्राइब करें और 7 लगे घंटे पर भी जरूर क्लिक करें ताकि इसी तरह की वीडियो आपको मिलती रहे, मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्ला हाफिज